Om Chanti Om Chanti Om Chanti हम सभी प्रवर्ति में रहने वाली स्रेश्ट आत्माएं प्रवर्ति के प्रभाव से मुक्त मानों निवर्ति में रहते हैं ऐसी स्थिती बनाने वाले हैं सन्यासी तो घर छोड़ कर निवर्थ हो जाते हैं लेकिन हमें प्रवर्ती में रहते हुए ये सन्यास करना है अर्थात निवर्थ रहना है मनों विकारों से भी निवर्थ पाप कर्मों से भी निवर्थ महों मम्ता से भी निवर्थ तेरी मेरी व्यर्थ की च्छाओं से भी मुक्त ये स्थिती बहुत स्थिती है और उनमात्माओं के लिए भी आदर से जुजंगल में जाकर या सन्यास लेकर भी निवर्थ नहीं हो पाते हैं हमें निवर्थ होकर मुक्त होकर दिखाना है और इसकी विधी है सदा आत्मिक भाव में रहना निमित भाव में रहना समर्पन भाव में रहना मैं निमित हूँ इस धर का इस संगठन का इस सेवा का करन करावनहार बाबा है अब हमारा वो साथ ही बन गया है हमारे परिवार का मेंबर बन गया है हैड बन गया है अब बस उसकी अज्ञानुसार हमें चलते रहना है और अपनी प्रवर्ती को ग्रस्त आस्रम बना देना है ऐसा आस्रम जहां कर सभी सुक्चेन की स्वांस लें जहां कर सभी को हिस्वरिय बल मिल जाए जहां कर सभी अपने परंपिताश से मिल सके, प्यार पा सके तो हम आत्मी भाव में रहें अपने परिवार के सभी सथस्यों को तीन चार पांच बार इस दरस्ती से देखें इस सब आत्में हैं हम सभी आत्में सत्यूग से चली आ रही हैं अपने घर से आई थी और जनम जनम इस रष्टी नातक में हमने पार्ट हो जाया कितनी बार हम साथ रहे कितनी बार हम अलग हुए अब पुन्हें हम साथी बन गए हैं अब हम सब को ये सब कुछ यहीं छोड़ कर वापिस जाना होगा यात्मिक भाव यात्मिक चिंतन हमें बहुत उप्राम कर देगा दूसरी बात निमित भाव हम निमित हैं परिवार को चलाने के जिम्मेदारियों में भी हम निमित हैं ये नहीं मैं मालिक हूँ मैं कमाने वाला हूँ मैं घर समालने वाली हूँ मैं ही घर की मालकिन हूँ निमित हूँ इससे बहुत हलकापन रहेगा जीवन सुखी हो जाएगा और कोई भी जिम्मेदारी बोज प्रतीत नहीं होगी ऐसे ही समर्पन भाव, सब कुछ तेरा, अपने परिवार, बच्चों को सब को देखकर, धन्संपदा को देखकर, रोज संकल्प करने एक बार, गहरे मन से, सच्चे दिल से, भावा ये सब कुछ आपका है, कर्म भी समर्पित भाव से करें, कर्म के परिणाम को भी बावा पर अर्पित कर दिया करें, मेरा हर कर्म तुम्हारे लिए है, ऐसे गड़ फिलिंग के साथ, हम समर्पन भाव को बढ़ाते चलें, इससे मैपन, मेरा पन शूटता जाएगा, और हमारी स्थिती माहान बनती तो आईए हम सभी, ग्रस्त में रहते हुए, अपनी स्थिती को निरंतर योग युक्त बनाएं, माहान बनाएं, कभी हम स्रे स्वमान में रहें, तो कभी हम बावा से त्यार भरी बाते करते रहें, कभी हम सुरसन चक्रधारी हो कर रहें, तो कभी बावा की किरने प्राप्त करते रहें थारा दिन हम निमिताव में रहेंगे और अपने परिवार को इस दरस्ती से देखेंगे ये सब आत्म महानäg थीम हमारे प्रिवार में ऐघटी हूई हैं हमें निमित बन कर इनकी पाल ना करनी है और फील करेंगे हमारे पूरे परिवार के उपर श्री बाबा की छत्र शाया है